हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे class 8th का chapter third synthetic fibres and plastics. तो फर्स्ट टॉपिक है हमारा fibre. Fibre क्या होता है? Fibre होता है एक पतला, थिन यानी पतला, थ्रेड धागा, एक पतला धागा होता है जो किससे बना होता है? या तो नेचुरल प्राकृतिक या फिर आर्टिफिशियल कृत्रिम सब्सटेंस से, पदार्थ से। आर्टिफिशियल सब्सटेंस का अर्थ ये है कि जस्ट लाइक केमिकल से जिसे बनाया गया हो। तो fibre एक पतला धागा होता है जो कि नेचुरल यानी कि प्राकृतिक या फिर आर्टिफिशियल सब्सटेंस से बना होता है। टाइप्स ऑफ fibres, fibres के प्रकार कितने प्रकार के होते हैं fibres? Fibres जो होते हैं ना वो दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। पहले नेचुरल fibres और दूसरे आर्टिफिशियल fibres. नेचुरल fibres क्या होते हैं? नेचुरल fibres ऐसे fibres जो प्राप्त किए जाते हैं प्लांट्स और एनिमल्स से, उन्हें कहते हैं क्या? नेचुरल fibres. ऐसे fibres जो प्लांट्स और एनिमल्स से प्राप्त किए जाते हैं उन्हें नेचुरल fibres कहते हैं। एग्जाम्पल है कॉटन यानी कि रुई, वूल यानी कि ऊन, सिल्क यानी कि रेशम एक्सेट्रा। Synthetic fibres क्या होते हैं? Synthetic fibres ऐसे fibres होते हैं जो कि प्राप्त किए जाते हैं केमिकल्स से, यानी कि केमिकल्स से बनाए जाते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? Synthetic fibres. ये मैन मेड fibres होते हैं, यानी कि मनुष्य इन्हें बनाता है केमिकल्स के द्वारा, खुद तैयार करता है इन्हें। एग्जाम्पल है Rayon, nylon, polyester. नेक्स्ट है monomer. Monomer क्या होता है? ये एक केमिकल सब्सटेंस होता है, रासायनिक पदार्थ होता है जो कंबाइन कर सकता है यानी कि जुड़ सकता है किसके साथ? दूसरे खुद जैसे मॉलिक्यूल्स के साथ, दूसरे खुद जैसे मॉलिक्यूल्स के साथ, और जुड़कर ये क्या बनाता है? एक लॉन्ग चेन बनाता है। तो उस केमिकल सब्सटेंस को जो कि खुद जैसे ही दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ जुड़कर लंबी चेन बना दे, तो उसे क्या कहते हैं? Monomer कहते हैं। क्या कहते हैं? Monomer. एग्जाम्पल देखते हैं, C S two single bond, C S two single bond, C S two single bond, C S two so on करके। तो यहाँ ये जो सी एस टू है ना, ये केमिकल सब्सटेंस है। क्या है ये? केमिकल सब्सटेंस। तो ये जो केमिकल सब्सटेंस है ना, इसका नाम है इथाइलीन। क्या नाम है? इथाइलीन। इथाइलीन और इथाइलिन मॉलिक्यूल्स के साथ जुड़ता है। ये भी इथाइलिन मॉलिक्यूल, ये भी इथाइलिन मॉलिक्यूल, ये भी इथाइलिन मॉलिक्यूल। तो ये अपने जैसे ही दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ जुड़ता है और क्या बना देता है? एक लंबी चेन बना देता है, एक लंबी चेन बना देता है। तो इस चेन में प्रत्येक मॉलिक्यूल को क्या बोला जाता है? monomer. क्या बोला जाता है? monomer. ठीक है, नेक्स्ट है polymer क्या होते हैं। तो मोनोमर्स जो होते हैं ना, वो एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं। अभी अभी बताया कि मोनोमर्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं और क्या बना देते हैं, एक लंबी चेन बना देते हैं। तो वो जो पूरी एक यूनिट सी बन जाएगी ना, एक पूरी इकाई सी बन जाएगी उन सारे मोनोमर्स के जुड़ने से, तो उस पूरी यूनिट को, उस पूरे कंपाउंड को क्या कहेंगे? polymer. क्या कहते हैं? polymer. एग्जाम्पल है C S two, C S two, C S two, C S two, वही ऊपर वाला एग्जाम्पल है। तो ये सारे अलग-अलग जो मॉलिक्यूल्स हैं, ये सारे तो क्या हो जाएंगे, ये तो हो जाएंगे monomer. और ये पूरी की पूरा, ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कंपाउंड कहलाएगा polymer. क्या कहलाएगा? polymer. एग्जाम्पल अगर हम लें तो मान लेते हैं कोई ट्रेन है, तो ट्रेन की जो अलग-अलग बोगियां होती हैं, तो उन अलग-अलग बोगियों को तो कहेंगे monomer. और अगर पूरी ट्रेन की बात करें तो उस पूरी ट्रेन को क्या कहेंगे? polymer. ठीक है, तो ये जस्ट एग्जाम्पल है समझाने के लिए। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है टाइप्स ऑफ synthetic fibres. जो synthetic fibre होते हैं उसके टाइप्स, प्रकार कौन-कौन से होते हैं। तो जो synthetic fibre होता है ना, उसके फोर टाइप्स होते हैं। कितने? फोर टाइप्स। तो पहला टाइप है Rayon, दूसरा nylon, तीसरा polyester और चौथा acrylic. तो अब हम एक एक करके सबके बारे में डिटेल से देखते हैं। Rayon, Rayon जो है ना वो आर्टिफिशियल सिल्क है। देखो, सिल्क का अर्थ होता है रेशम, और रेशम प्राप्त किया जाता है रेशम के कीड़े से, यानी कि सिल्क वर्म से प्राप्त किया जाता है। लेकिन ये जो Rayon है ना, ये केमिकल्स से बनाया जाता है। किससे बनाया जाता है? केमिकल्स से। तो ये बिल्कुल सिल्क जैसा होता है, रेशम जैसा ही होता है, लेकिन रेशम नहीं होता। तो इसका नाम रखा गया आर्टिफिशियल सिल्क, यानी कि कृत्रिम रेशम, क्योंकि ये किससे बनाया जाता है? केमिकल से बनाया जाता है। और कैसे बनाया जाता है? वुड पल्प, जो लकड़ी का गुदा होता है, लकड़ी का गुदा, यानी कि लकड़ी को पानी के अंदर अच्छे से गला लो, फिर उसे पीट पीट कर, पीट पीट के उसको गुदा, उसका पेस्ट बना लो, तो उसे वुड पल्प कहेंगे। तो वो जो वुड पल्प होता है ना, उसका केमिकल ट्रीटमेंट करवाया जाता है, यानी कि उस वुड पल्प की रिएक्शन करवाई जाती है केमिकल्स के साथ। किसके साथ? केमिकल्स के साथ। और तब जो तैयार होता है that is known as rayon, उसी को क्या कहते हैं? Rayon कहते हैं। ठीक है, uses देखते हैं। अगर Rayon को मिला दिया जाए कॉटन और वूल के साथ, तो उससे क्या बनाई जा सकती हैं? बेड शीट्स, चद्दरें बनाई जा सकती हैं, और कारपेट्स, चटाइयाँ बनाई जा सकती हैं।
इसका प्रयोग किया जाता है क्या बनाने के लिए? ब्लैंकेट, कंबल, कर्टीन, पर्दे, टेबल क्लॉथ। Rayon की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं? It is similar to silk, ये बिल्कुल सिल्क रेशम के समान होता है, बिल्कुल रेशम जैसा होता है। It is soft and comfortable, ये सॉफ्ट मुलायम होता है एंड कंफर्टेबल और आरामदायक होता है। इससे बने कपड़ों को आप बिल्कुल इजीली यूज़ कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। It can be dyed in many colours, इसे रंगा जा सकता है, डाइड का अर्थ रंगा जाना, कई रंगों में, यानी कि आपको Rayon के अलग अलग कलर्स के कपड़े आसानी से मिल जाएंगे। It is lustrous, ये चमकदार होता है, यानी कि इसमें क्या होती है? चमक, लस्टरस यानी चमक। नेक्स्ट है Nylon. Nylon जो है वो भी एक synthetic fibre है। तैयार किससे किया जाता है? प्रिपेयर्ड का अर्थ तैयार करना, तो तैयार किया जाता है कोल, कोयले, वाटर, पानी और एयर, हवा, इन तीनों के मिक्सचर से, मिश्रण से क्या बनाया जाता है? Nylon. Properties of nylon, nylon की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, विशेषताएं हैं? ये स्ट्रॉन्ग होता है, स्ट्रॉन्ग यानी बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, एंड इलास्टिक और लचकदार भी काफ़ी होता है। इलास्टिक यानी लचकदार, जिसमें लचक हो। लाइट वेट होता है, कैसा होता है? लाइट वेट यानी कि वजन में कैसा होता है? हल्का होता है। लस्चरस होता है, चमकदार होता है। It doesn't shrink on washing, जब आप इसे धोते हो ना Nylon के कपड़े को, तो ये श्रिंक, सिकुड़ता नहीं है। uses, क्या क्या uses हैं Nylon के? इसका प्रयोग किया जाता है कपड़े बनाने में, इसका प्रयोग किया जाता है रोप, रस्सी बनाने में, टेंट्स, तंबू बनाने में, टूथब्रश बनाने में, कार सीट्स, कार की सीट बनाने में प्रयोग किया जाता है, एक्सेट्रा। इसका प्रयोग किया जाता है पैराशूट बनाने में, पैराशूट आप सब जानते हैं, और फिशिंग नेट्स, जो मछली पकड़ने वाले जाल होते हैं, जो मछुआरे यूज़ करते हैं, उन्हें बनाने में भी Nylon का प्रयोग किया जाता है। इसका जो धागा होता है ना Nylon का, हद से ज़्यादा मजबूत होता है, स्टील वायर के समान इतना मजबूत धागा होता है इसका, ठीक है, तो इसका प्रयोग किया जाता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसका सेकंड पार्ट ज़रूर देखें और मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel physics guru one two को सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day.